Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, burn.
Hi friends, this is Vivek sir from Art of Learning. आज मैं आपसे एक बहुत ऐसा क्वेश्चन शेयर करने वाला हूं जो सबके दिमाग में है, कैसे करा जाए। पिछले वीडियो में हमने कंटेंट को शेयर किया था, तो मैं उसी कंटेंट से ही शुरू करना चाहूंगा। तो सिक्स मार्कर प्रिस्क्राइब कंटेंट होता है two hundred words. Four to five marker question can be one fifty to one twenty five words. अगर three to four marker question देखें तो फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव word और one marker single one line और वन वर्ड, जो मैंने पिछले वीडियो में भी रिपीट करा था, पर आप ना भूलें तो मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं। अगर डेफिनेशन पूछिए तो आप पूरी लिखेंगे, उसको वन वर्ड और वन लाइन में नहीं खत्म करेंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बच्चे और आ, सबके दिमाग में रहता है कि अगर बोर्ड के दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस CBSE के पेपर में Business Studies में पूछा जाए state features of planning, state, तो स्टेट वर्ड में आपको क्या एक्सप्लेन करना है? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। मैं आपको इस बात के लिए मेरे को आपको अप्रिशिएट करना चाहिए कि आप ऐसा सोचते हैं इतना डेप्थ में जाके। तो इंडिया का कॉन्सेप्ट को समझते हैं। इंडिया में हमें हर चीज एक्स्ट्रा चाहिए, हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक बच्चा चाहिए, आपके पेरेंट्स को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चा चाहिए, आपको सागरता में एक्स्ट्रा सांभर चाहिए, और आप कहीं चिकन खाने जाते हैं तो एक्स्ट्रा चटनी प्याज चाहिए आपको, हमारे को मैकडॉनल्ड्स में एक्स्ट्रा सॉस चाहिए। तो why not उस स्टेट में भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा दे दिया जाए। वो एक्स्ट्रा शायद आपको एक्स्ट्रा मार्क्स ना दिलाए, लेकिन वो आपका पेपर सेल्फ एक्सप्लेनेटरी बना देगा। सेल्फ एक्सप्लेनेटरी पेपर का मतलब क्या है? आप वहां पेपर एग्जामिनर के साथ तो खड़े नहीं हो सकते, बोलेंगे कि मेरे पेपर के साथ मैं बताऊंगा क्या क्या मतलब है इसका। आपने अगर स्टेट में तीन वर्ड्स लिखे, सपोज कीजिए आपने फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट लिखा, तो आपने लिखा कॉन्टिन्यूअस, परवेसिव, मल्टी डायमेंशन। अब वो कॉन्टिन्यूअस, परवेसिव, मल्टी डायमेंशन नहीं बता रहा, अब आप कॉन्टिन्यूअस में लिख दें it is ongoing, never ending, begins from planning and continues till controlling, तो वो समझ पाएगा। तो वो एप्रिसिएशन तीन से साढ़े तीन नंबर में नहीं मिलेगी, लेकिन जहां आपको वो चार में से तीन नंबर दे रहा होगा वहां साढ़े तीन और चार कर देगा। तो that plays a very big role. आप स्टेट वर्ड में जरूर एक दो लाइनों में एक्सप्लेन करके आए, अनटिल आप बहुत ही स्लो राइटर हो, आपका पेपर ही नहीं खत्म हो रहा, क्योंकि अगेन स्टेट वर्ड ऐसा प्रिस्क्राइब नहीं है कहीं पे भी कि आप एक्सप्लेन करें, बट एक वन और two lines will not make a difference. I think वो आपको जरूर करना चाहिए। अब बहुत मैं एक चैप्टर ले लेता हूं आपको, लास्ट कुछ सालों में जो बच्चों ने गलतियां करी, तो नंबर वन मैं आपको बोलूंगा सबसे ज्यादा जो गलती Business Studies के पेपर में होती है, लोग केस स्टडीज को रीड नहीं करना जानते, उसको कैसे रीड करा जाए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, आप केस स्टडी को कभी भी फ्रंट से रीड ना कीजिए, शुरू से आप उसको एंड से रीड कीजिए, तो आपको ऑलरेडी आपका फोकस चेंज हो गया, आपको पता लग गया ये कौन से यूनिट की केस स्टडी है, कौन से चैप्टर की केस स्टडी है, तो आपकी जो आपका जो मेंटल फोकस है उस चैप्टर पे आ जाएगा, वो जो पांच सौ पेजेस से हटके वो सिर्फ एक या दो पेज पे रह जाएगा, तो you will perform better, आप अच्छा लिख पाएंगे और आपको पता होगा कि आप वो केस स्टडी सॉल्व कर पा रहे हैं। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा जब आप केस स्टडी को ना एक्साइटमेंट में पढ़ेंगे तो आप मेन वर्ड्स मिस आउट कर जाएंगे, तो आप एक पेंसिल हाथ में पकड़ लें, मेन वर्ड्स अंडरलाइन करते रहें। जितनी बड़ी केस स्टडी उतनी इजी केस स्टडी है। मैं आपको पुराने पेपर्स का एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं। अब मैं कुछ ऐसे क्वेश्चन शेयर कर रहा हूं जो बच्चों ने आते हुए भी गलत कर दिए और बहुत ईजी चैप्टर से। कंज्यूमर अवेयरनेस, आप कहेंगे वो तो सबसे आसान चैप्टर है, उसमें हम क्या गलती कर सकते हैं। तो क्वेश्चन आया, भारत इलेक्ट्रिकल से है और उन्होंने आगे जाके एक और रिटेल फर्म है, होलसेल फर्म एक रिटेल फर्म पे केस कर रही है, रिटेल फर्म होलसेल पे केस कर रही है। तो आंसर is, बच्चों ने लिखा Bharat Electricals can file a case क्योंकि उनको डिफेक्टिव गुड्स दे दिए गए। बिल्कुल आंसर गलत था। एक फर्म दूसरी फर्म पे केस नहीं कर सकती। कंज्यूमर जो चैप्टर है वो इसलिए बनाया गया नाइनटीन एटी सिक्स एक्ट कि कंज्यूमर जाके एक फर्म पे केस करे। कंज्यूमर कौन है? Anyone who buys good for some consideration and not for further resale. ये डेफिनेशन का पार्ट है, मैंने दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स उठा लिए हैं। कंसिडरेशन, पेमेंट हो रही है, वो तो आप कहोगे हो रही है, उसमें भी होलसेलर रिटेलर को पे कर रहा है, लेकिन वो फर्दर रीसेल के लिए तो है, वो अपने यूजेज के लिए थोड़ी ले रहा है। आप इस कंडीशन में था आंसर नो, और आपको एक छह मार्क की डेफिनेशन देनी थी जिसमें गुड्स की अलग देनी थी और सर्विस की अलग देनी थी। अब ये उस साल का एक ऐसा क्वेश्चन बन गया जो कोई एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था कि छह नंबर की डेफिनेशन आ सकती है। तो इस तरह की गलतियां आप ना कीजिएगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट गलती जो बच्चे करते हैं, आप जरा ध्यान से समझें इस बात को, कंज्यूमर अवेयरनेस जो चैप्टर है उसमें राइट्स को आइडेंटिफाई करना, ड्यूटीज को आइडेंटिफाई करने में गलती करते हैं। अब जैसे मैं आपको बोलूंगा compensation word is not heard, it is seek redressal. आप सीक रिड्रेसल में क्या करते हैं, आपने एक प्रोडक्ट खरीदा, आपको गलत मिल गया, तो आप जाके वहां पे जाके कॉम्पनसेशन डिमांड करेंगे, that is redressal. आप कंप्लेंट करते हैं, कंपनी ग्रीवेंस सेल खोलती है, तो that is heard. ये कॉमनली मेड मिस्टेक है जो बच्चे बोर्ड में करते हैं। एक कंपनी अपने पैकेट पे कुछ बताना भूल गई, वो राइट टू सेफ्टी नहीं है, वो राइट टू इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन नहीं दी उन्होंने, उन्होंने कोई हैजिडियस प्रोडक्ट बना दिया तो वो राइट टू सेफ्टी है। ये छोटी छोटी गलतियां अगर आप सुधार लें तो प्रोबेबिलिटी आप इन छह जो चैप्टर के मार्क्स हैं पूरे में से पूरे इनकैश कर लेंगे। Thank you. आज मैं आपसे इतना ही शेयर करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में आपसे कुछ और भी शेयर करूंगा। Thank you.
Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, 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 burn. Gonna